हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? I hope अच्छे ही होंगे, सब मस्त होंगे। ओके, तो आप अभी आपने इसके पहले जो मेरा वीडियो देखा होगा फर्स्ट लेक्चर में आपने देखा होगा कि मैंने क्या बताया था, क्या पढ़ाया था, फर्स्ट सेकंड दो बताया था, ठीक है। तो ये आपका लेक्चर नंबर थर्ड है, इसमें भी आगे उसी की कंटिन्यूटी बनाते हैं। आगे उसी अभी आप क्या पढ़ रहे हो, मेल गैमेट्स के बारे में पढ़ रहे हो, यानी कि नर जनन अंग के बारे में पढ़ रहे हो, नर जनन अंग से कैसे मेल गैमेट बनता है, नर युग्मक बनता है, आप अभी तक यही पढ़ रहे हो। तो इसमें बहुत सारे इवेंट मैंने कहा था आएगा, तो फिर ये सारा इवेंट आ रहा है जो पॉइंट वाइज मैं बताने की कोशिश कर रही हूँ और बहुत ज़्यादा शॉर्ट, बहुत ज़्यादा ईजी बताने की कोशिश कर रही हूँ, ठीक है, जिससे कि आपको चीज़ें एकदम अच्छे से क्लियर हो जाए। ओके, तो फिर यहाँ पर अभी पहले फर्स्ट ही तो ये दिखा दें कि आपको टॉपिक क्या-क्या लेना है, टॉपिक इसमें आपको क्या-क्या पढ़ने हैं, ठीक है। तो बात करते हैं यहाँ पर परागकोश का स्फुटन देखोगे आप। स्फुटन का मतलब मैंने कल बताया था कि फटना, ठीक है ना, स्फुटन का मतलब होता है ब्रेक होना, फट जाना, ये सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। फिर परागकण की संरचना देखना होगा। परागकण जब वो परागकोश जब फट जाता है तो उसमें से जो परागकण बाहर आ रहे हैं उनका स्ट्रक्चर कैसा होता है उसके बारे में जानना होगा, ठीक है। परागकोश में होने वाले घटनाओं का संक्षिप्त सार बताया जाएगा, संक्षिप्त विवरण दिया जाएगा, यानी परागकोश के अंदर क्या-क्या हुआ है एक्चुअल में उसको हम शॉर्ट फॉर्म में बताएंगे। जो अभी तक आपने पढ़ा था उधर से, ठीक है, मैंने लास्ट क्लास में जो बताया था वो सारा लेकर अभी तक में सारा शॉर्टकट में आपको बताया जाएगा कि इसमें हुआ क्या-क्या था, ठीक है। तो रिवीजन में आपको वो सब चीज़ें समझ में आ जाएंगी, ठीक है। और परागकणों का भंडारण, परागकण को स्टोर भी किया जाता है, कुछ लोग जानते होंगे, कुछ लोग नहीं जानते होंगे। तो परागकणों का आ, को स्टोर करके कई ईयर तक उसको रखा जाता है, फिर बाद में उसको यूज भी किया जाता है, तो इसके बारे में बताएंगे, ठीक है। फिर क्या बताना है हमको, परागकणों का उपयोग क्या होता है, कहाँ होता है, कहाँ के लोग ज़्यादा करते हैं, ठीक है, तो इसके बारे में बताना है। परागकणों से होने वाली बीमारी, देखो मैं अब जानते हो मैं बहुत ज़्यादा प्रीफर किसी को करती हूँ तो मैं बोलती हूँ हमेशा कि एनसीईआरटी पढ़ो। ये सारे टॉपिक मैंने ना एनसीईआरटी से ही निकाला है, ठीक है। आप अगर मैं इस चीज़ यहाँ पर पढ़ के फिर एनसीईआरटी एक बार पढ़ोगे ना तो समझ में आ जाएगा कि मैंने चीज़ें बहुत अच्छी बताई है। और आज के जो टॉपिक है ना इसमें से तीन चार क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चन हैं जो अगर मैं आप नेक्स्ट ईयर नीट देने वाले हो ना तो उसमें आपके काम आने वाले क्वेश्चन बनेंगे, समझे ना। तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बने बनने वाले हैं इसमें से, यानी आज का टॉपिक जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है उनके लिए जो कि नीट का प्रिपरेशन कर रहे हैं साथ साथ में ही, या नीट का एग्ज़ाम देने वाले हैं नेक्स्ट ईयर। तो आप लोग इसको छोड़ के मत जाइएगा क्योंकि मैं तीन चार क्वेश्चन जरूर बताने वाली हूँ, हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है इससे, ठीक है ना। जिसमें कि आपका कहाँ से क्वेश्चन आएगा मैं वो बता देती हूँ, ठीक है। एक क्वेश्चन आपका यहाँ से रहेगा, ये इंपॉर्टेंट है, इसमें से एक दो क्वेश्चन आपके नीट के लिए बनेंगे, फिर इसमें से क्वेश्चन बनेगा आपके नीट के लिए, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट होगा। फिर परागकणों का उपयोग इसमें तो नहीं, हाँ, उन होने वाली बीमारियों से में भी आपका एक क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। लेकिन आपके ये दो पॉइंट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, परागकणों की संरचना वाला और आपका कौन सा होगा, परागकण का जो भंडारण होता है, ये दोनों चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो फिर हम बात करते हैं आपका, यहाँ से स्टार्ट करते हैं, देखना, ठीक, ये चीज़ें हो गई। अब बात करते हैं आगे भी, अभी टॉपिक है आपका, देखो दो टॉपिक इधर से भी है आपका, परागकणों का, परागकणों की जीवन क्षमता, ठीक है ना, इनकी लाइफ जो लाइफ स्पैन होती है वो कितने ईयर की होती है, कितने मंथ की होती है, कितने घंटे की होती है, या फिर मिनट में है तो कितने मिनट की होती है, तो इसका एग्जाम्पल एक एक दे देंगे तो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद मादा जनन अंग है, ठीक है, इसके बारे में थोड़ा बहुत बताएंगे, ठीक, उसके बाद ये आपका नेक्स्ट में होगा, ठीक है। तो स्टार्ट अप कर देते हैं, मैंने यहाँ पे लिखा भी है स्टार्ट फ्रॉम ईयर, ठीक है। स्टार्ट स्टार्ट फ्रॉम ईयर का मतलब है यहाँ से ये टॉपिक स्टार्ट हो जाती है, ये मत सोचना कि इसके आगे वाला ही टॉपिक ये सब बताया गया है। मैंने क्या बताया था, परा परागकोश का स्फुटन, यहाँ से स्टार्ट होता है आज का क्लास, ठीक है। अब आ जाते हैं अपने टॉपिक पर, कंटिन्यू बने रहिएगा, आप छोड़ के मत जाइएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, समझे ना। तो स्टार्ट करते हैं। देखो परागकोश का स्फुटन का मतलब है जब परागकोश, जिसके स्ट्रक्चर हम बता देते हैं कहाँ था, ये वाला जो स्ट्रक्चर आपने देखा था, ये वाला जो स्ट्रक्चर है जिसको इस तरह से इस तरह बताया गया था, इसमें आपके चार चेम्बर लगे रहते हैं इस तरह से, ये वाली जो स्ट्रक्चर बने थे, ठीक है ना, इन्हीं की बात कर रहे हैं। जब इनको हमने इस तरह कट किया तो ये स्ट्रक्चर निकल के आया, जब ये निकल के आया यही स्ट्रक्चर जब फटेगा तो फटते टाइम इसमें क्या होता है, कैसे फटता है, ये सारे इवेंट यहाँ पर बताने वाले हैं हम, समझे ना। तो देखो आपका क्या है ये, एक मिनट, ठीक है, हाँ देखो, तो देखो इसमें मैंने यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में लिखा है, जब आप एनसीईआरटी खोलोगे ये वाला पॉइंट स्टार्ट करोगे, मैंने क्या कहा था आपको इसमें ढूंढने की ज़रूरत होगी, आपको इसमें पूरा थियरी के बेस में इस तरह से दे दिया है, आप उसमें से खोजो पढ़ो, आपकी प्रॉब्लम है, ठीक है, लेकिन दिया बहुत अच्छा है, समझे ना। तो उसी में से मैंने खोज खोज के निकाला है ये चीज़ें। परागकोश का जब विस्फोटन यानी परागकोश जो होते हैं वो जब फटते हैं उस केस में क्या होता है, फटने से पहले कुछ उसमें होता है जिसकी वजह से वो बाद में फटते हैं। देखो क्या होगा, वो आपको पहले बताया था मैंने लास्ट वीडियो में कि टैपिटम नाम की एक लेयर होती है, जब मैंने आपको भित्तीय कोशिका वाला बताया था, भित्तीय जो कि लेयर बनाने वाले हैं, तीन लेयर बनेगा आपका, बाह्य भित्ति, मध्य भित्ति और आपका टैपिटम बनता है, ठीक है ना। तो जो आपका बाह्य भित्ति वो बाहर वाला था, जो मध्य भित्ति वो तीन लेयर का था सेम कोशिक स्ट्रक्चर वाली सेल का। उसके बाद जो अंदर वाला था वो टेपिटम वाली लेयर था। मैंने कहा था कि ये क्या करने वाला है, पराग के कणों को वृद्धि करने में पोषण देगा, ठीक है। उसी टेपिटम की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। जब पराग के कण अंदर पूरी तरह से विकसित हो जाते हैं टेपिटम के अंदर में, ठीक है, तो उनके लेयर पर जब वो पराग के कण बन पूरे तरह बन जाते हैं ना, तो एक एक लेयर बन जाती है उनके आउटर में, और उनका एक एक ग्रुप होता है, एक एक में चार, एक लेयर के अंदर चार परागकण प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। उसका स्ट्रक्चर मैं अभी दिखाने वाली हूँ आपको। तो उसका चार परागकण एक एक में इस तरह का स्ट्रक्चर देखो अभी दिखा देते हैं होगा, हाँ ये देखना, ठीक है। ये वाले लेयर इस तरह से, अब इस तरह का जो ये स्ट्रक्चर है ना, वो टेपिटम के अंदर, टेपिटम वाली लेयर के अंदर बहुत सारे इस तरह के स्ट्रक्चर बने रहते हैं। टेपिटम तो उस इस तरह के बहुत सारे स्ट्रक्चर को कवर किया रहता है, पोषण देता रहता है। तो ये वाला स्ट्रक्चर, और एक एक का ये चार चार का ग्रुप रहता है, एक एक इस तरह के होंगे जो सब में चार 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 होगा, किसी में कम ज़्यादा नहीं होगा, चार चार ही होंगे, समझे ना। तो ये वाला स्ट्रक्चर होता है। ये जो आउटर लेयर है जिसमें कि ये पराग के कण स्टोर किए गए हैं, ये क्या हैं, ये आपके पराग के कण हैं। क्या है, पराग कण बोल सकते हो, पराग कण या पराग के कण, ठीक है ना। ये आपके पराग के कण है, समझे ना। ये ये और आपके ये भी वही है, ये भी वही है, समझे ना। ये चारों आपके क्या हैं, परागकण हैं, ठीक है। परागकण का जो चार का समूह आएगा, इनके चारों को एक लेयर में बना के एक आउटर लेयर जो बनता है, इसको कहते हैं कैलोज। क्या कहते हैं, कैलोज कहते हैं। मैंने यहाँ पे लिखा भी है, परागकण के ऊपर लगी भित्ति। परागकण के ऊपर आउटर में एक लेयर बनी होगी जिसे हम क्या कहते हैं, कैलोज कहते हैं। आप पीछे आइए, आप देखिएगा, यही जो कैलोज होता है ये इसको तोड़ना पड़ता है। जब तक ये कैलोज वाली भित्ति हटेगी नहीं तब तक ये पराग के कण बाहर नहीं आने वाले हैं। तो इनको हटाने के लिए एक जो टैपिटम वाली लेयर है उसका एक फंक्शन और बढ़ जाता है, ठीक है। पोषण तो दे ही रहा था, एक फंक्शन और बढ़ा, वो फंक्शन देखो क्या है, कैलेज एंजाइम का स्रावण, ठीक है ना, एंजाइम का स्रावण, ठीक है, ये फंक्शन इसका बढ़ गया। टैपिटम पोषण देने के साथ साथ ही जब पराग के कण पूरी तरह से डेवलप हो जाते हैं, ग्रोथ कर जाते हैं, उस केस में क्या होता है कि ये टेपिटम कैलोज लेयर को तोड़ने के लिए एक कैलेज नाम का एंजाइम निकालता है, ठीक है, अब देखो मैंने कहा था इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये नीट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मोस्टली लोग जानते हैं टैपिटम पोषण देता है, लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि टैपिटम कैलेज नाम का एंजाइम भी निकालता है, ठीक है ना। It is very important for NEET. यहाँ पे लिख सकते हो इम्पॉर्टेंट फॉर नीट, समझे ना। It is very important for NEET because of most of the year this question is put up from the NEET paper. Okay, मतलब मोस्टली ये क्वेश्चन पूछा गया है आपका, ठीक है, नीट एग्जाम में कि ये आपके क्वेश्चन जो ये आपका टैपिटम है कौन सा एंजाइम स्रावित करता है, ठीक है, वो एंजाइम किस भित्ति को नष्ट करती है, ठीक है, परा या फिर पराग के कण कौन से उसके बाहर वाली भित्ति का नाम क्या होता है, कैलोज होता है, ठीक है, आप समझ लो कैलोज कैलेज, ठीक है। एंजाइम पढ़ा होगा तो आप सुने होंगे सुक्रोज वाले के लिए सुक्रेज होता है, डीएनए के लिए, डीएनए के लिए देखो अब जब आप जेनेटिक वाला नेक्स्ट वाले यूनिट पढ़ोगे ना, आनुवंशिकी वाला, तो उस वाले के बाद एक आपका आता है वंशागतिक आणविक भार, एक चैप्टर है आपका, वो वाला पढ़ना है, सेकंड चैप्टर है, सेकंड यूनिट का सेकंड चैप्टर जब आप पढ़ोगे आणविक भार वाले में, तो वहाँ पे आपको ये देखने को मिलेगा इसका आ, क्या है कि डीएनए के लिए, डीएनए को हटाने के लिए डीएनए जाएगा, आरएनए को हटाने के लिए आरएनए जाएगा, और प्रोटीन को नष्ट करने के लिए प्रोटीएज आएगा। वैसे।
दोस्तों अगर आप Class 9 से 12 तक यूपी बोर्ड के स्टूडेंट हो तो आप सभी के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है, क्योंकि अनअकैडमी के स्पेशल प्राइस वीक में यूपी बोर्ड के सभी कोर्सेज पे 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल रहा है। जितने भी स्टूडेंट देख रहे हैं, अगर आप अपनी कंप्लीट तैयारी करना चाहते हो यूपी बोर्ड एग्जाम 2022 के लिए, तो आपके लिए बहुत सारे स्पेशल बैचेस चल रहे हैं, जैसे Class 9 के लिए जिज्ञासा Batch और Class 10 के लिए ऊर्जा Batch और साथ में Class 11 के लिए भी ऊर्जा Batch चल रहा है और 12th के लिए भी ऊर्जा Batch चल रहा है, जिसमें आपको इंडिया के टॉप एजुकेटर लाइव पढ़ाएंगे। इसमें आपको कंप्लीट नोट्स भी मिलेंगे, तुरंत जैसे ही लाइव क्लास खत्म होगा आप नोट्स डाउनलोड कर सकते हो। आप हर हफ्ते टेस्ट देकर देख सकते हो कि आप कितना प्रिपरेशन कर रहे हो और अभी कितना प्रिपरेशन करना आपको बाकी है। तो जितने भी यूपी बोर्ड के स्टूडेंट है, ऐसा मौका आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि ये स्पेशल प्राइस ऑफर चल रहा है यूपी बोर्ड के स्टूडेंट के लिए। तो जितने भी स्टूडेंट देख रहे हैं, डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको सभी बैचेस का लिंक दिया है, जिस भी क्लास में उस पर क्लिक करके आप इनरोल कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि आपके फीस से और डिस्काउंट आपको मिले तो आप SHUBHAMUP10 इस कोड को यूज़ करोगे तो आपको 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट आपके टोटल फीस से देखने को मिलेगा। तो जितने भी स्टूडेंट देख रहे हैं जल्दी से Batch को ज्वाइन करें और अपनी तैयारी शुरू करें।
ऐसे ही कैलोज भित्ति को नष्ट करने के लिए, हटाने के लिए, तोड़ने के लिए कौन आ रहा है, या गलाने के लिए कौन आ रहा है, कैलेज आ रहा है, कैलेज आ रहा है, ठीक है। तो देखो ये कैलेज कौन निकाल रहा है, टैपिटम निकाल रहा है। मैं एक बार फिर से इसको क्लियर करती हूँ, थोड़ा कंफ्यूज ना हो जाओ, ठीक है। आप देखो टैपिटम वाली लेयर है, उसके अंदर चार चार का समूह बन के परागकण पड़े रहते हैं। उस चार चार के जब समूह होते हैं ना, इधर उधर उसमें से चारों ना निकल जाए, उसको पैक करने की कैलोज एक लेयर बन जाती है, ठीक है। वो कैलोज लेयर चार चार का समूह करके परागकण को अपने अंदर रखी रहती है, ठीक है ना। चार, एक कैलोज लेयर के अंदर चार परागकण, एक कैलोज अंदर के, कैलोज लेयर के अंदर चार परागकण, इसी तरह ढेर सारे टैपिटम के अंदर पड़े रहते हैं। टैपिटम उनको पोषण देता रहता है, वो ग्रोथ करते रहते हैं। जब ये परागकण बहुत अच्छे से ग्रोथ कर जाते हैं, तब ये कैलो, कैलोज लेयर जो पड़ी रहती है इसके अंदर, ये परागकण को कवर किए हुए, ये क्या करती है कि फटने का नाम ही नहीं लेती है। तब अब क्या होगा, तो टेपिटम कहता अच्छा रुको मैं तुमको भगाता हूँ, मैं तुमको तोड़ के यहाँ से हटाता हूँ। तो क्या करता है वो, वो तुरंत कैलेज नाम का एज आया ना एंजाइम में एज लगता है, यानी जितने कार्बोहाइड्रेट वाले एंजाइम होंगे उनको एज से डिनोट किया जाता है, लास्ट में एज लगाया जाता है। तो इसमें एज लग गया। अब ये जो एज लगा हुआ है, अब क्या करने वाला है, ये आपका जो आ, आ, कैलोज लेयर है ना, टेपिटम ने निकाला कैलेज, टेपिटम ने निकाला कैलेज एंजाइम, ये क्या करेगा, कैलोज परत को नष्ट करेगा। नष्ट करने के बाद लघु बीजाणुधानी का फटना, लघु बीजाणुधानी जो होगा आपका वो फट जाएगा और परा, पराग के कण क्या हो जाएंगे आपके, बाहर आ जाएंगे, ठीक है ना। कैलोज के नष्ट करते ही आपका, यहाँ से शॉर्ट में आप समझ सकते हो इसको, यहाँ से मैं इसको हटा देती हूँ जिससे कि आपको समझना आसान हो जाए, ठीक है। इतना ना करके आप अगर मैं इसको शॉर्ट फॉर्म में देखना चाहो तो वो भी देख सकते हो यहीं तक, ठीक है। फटना, फटने के बाद या फिर आप यह बोल सकते हो, देखो कैलोज लेयर का फटना और ये क्या है, परागकण का बाहर आना। इतना तो समझ में आ गया होगा, बस इतना ही समझ लो, ठीक है। इससे ज़्यादा मत समझो क्योंकि जितना ज़्यादा डीपली जाओगे उतना ज़्यादा प्रॉब्लम फंसोगे, ठीक है। देखो तो टैपेटम क्या किया, कैलो कैलेज नाम का एंजाइम निकाला, कैलेज नाम का एंजाइम निकलने के बाद कैलोज परत को नष्ट कर दिया, कैलोज परत नष्ट हो गया तो पराग के कण बाहर आ गए। सिंपल सी बातें हैं, इससे ज़्यादा इसमें नहीं है। अब हम आपको आपको इसका डायग्राम बना दिखा दे रहे हैं, यही वाला जो मैंने बताया कि ये वाली लेयर है, ठीक है। ये जो इसको घेरे हुए इस तरह इस तरह वाइट वाली लेयर मैंने बनाया था, देखो कैलोज है, इसको नष्ट करने वाला एंजाइम कैलेज आ जाएगा, ये आपका फट जाएगा, ये चारों धीरे धीरे बाहर आ जाएंगे, ठीक है। जब ये बाहर आ जाते हैं ना तो वाल पे प्रेशर डालते हैं, वाल पे जब प्रेशर डालते हैं उस केस में क्या होता है कि लेयर फट जाती है, ठीक है।
देखो अब हम ये आपको पर, पराग के कणों के जो सन वो फटने का होता है ना, पराग के कण कैसे फटते हैं उसके बारे में जानना था ना, थोड़ा सा हम उसको स्टार्ट करते हैं, दिखाएं। देखिए ये है। अब हमको आपको यहाँ पे एक डायग्राम दिखाना है कि जब ये लेयर फट गई या ये बाहर आ गई उस केस में क्या होने वाला है, देखना थोड़ा सा। एक मिनट, हाँ एक मिनट बस दिखा रहे हैं, नीचे चला गया, एक मिनट, हाँ मुझे यही दिखाना था। देख रहे होगे ना, जो मैंने ये तीन लेयर बताया था, ये लेयर होती है अंदर की तरफ, ये देख रहे हो बाहर की तरफ टैपिटम है, थोड़ा मैं बड़ा कर देती हूँ। देखो अंदर की तरफ यही टैपिटम है, यहाँ पे आपका बीजाणु जनन ऊतक होता है, इसी में बीजाणु बनने वाले हैं। जब ये वाला बन गया है, ये वाला स्ट्रक्चर दिखाया गया है, जो अंदर वाला स्ट्रक्चर है ना, ये वाला अंदर वाला स्ट्रक्चर दिखाया गया है आपका, ठीक है। यहाँ पे पूरा बताया भी गया है। ये आपका टैपिटम वाली लेयर है, देखो इसकी लेयर अलग अलग है, इसके अंदर ही ये बीजाणु आपके लघु बीजाणु ऊतक होंगे, प्रेजेंट होंगे। समझ में आ रहा होगा। लघु बीजाणु मातृ कोशिका इसके अंदर बनती है। ये आपके लघु बीजाणु मातृ कोशिका जो होती है, एक एक जो मातृ कोशिका होती है वो चार आपके परागकण बनाती है। वही चार परागकण का एक एक लेयर में बनता है, जिसके ऊपर कैलोज कवर कर लेता है, ठीक है ना। तो देखो अब जब कैलोज कवर कर लिया था, टेपिटम ने कैलेज निकाल दिया था, वहाँ पे जाके प्रेशर पड़ गया था, वो फट गया था, वो कैलेज ने जो एंजाइम था कैलेज को तोड़ दिया, खराब कर दिया, जिससे परागकण बाहर आए। और जब ये परागकण एक साथ ढेर सारे बाहर आते हैं ना, तो उस केस में क्या होता है कि अंदर की वॉल पे बहुत प्रेशर पड़ता है। जब अंदर के वॉल पे जो आपका टेपिटम था या फिर मध्य स्तर थे, बाह्य स्तर थे, जो भी थे, सारे पे बहुत प्रेशर पड़ता है, जिसके बाद यहाँ वहाँ से वॉल फट जाती है। ये वॉल देख रहे हो आप, फट गई। जैसे ही वॉल फटती है, ये पराग के कण सब बाहर आना शुरू कर देते हैं। यहाँ से ये निकलेंगे, यहाँ से ये निकलेंगे। ये देख लो, हमेशा ये याद रखना, जब भी वॉल फटती तो इधर से फटती है, इधर से फटती है, ना कि कभी इधर से फटती है या फिर इधर से फटती है, समझे ना। हमेशा साइड वाले से की तरफ फटती है। समझ में आ गया होगा, इससे ज़्यादा इसमें कुछ भी नहीं है। क्लियर हो गया। अब बात करेंगे थोड़ा सा आगे चलते हैं। अब देखिए क्या है आपका, हाँ, मैंने ये बता दिया, यहाँ तक क्लियर हो गया। आगे चलिए, अब हम बात करेंगे परागकण की संरचना के बारे में। मैं सोच रही हूँ ना कि आज जितने भी नर जनन अंग से रिलेटेड जो भी पॉइंट है आज कंप्लीट हो जाए, कल से आपका जो भी आपका नेक्स्ट वीडियो बनाएगा वो मादा पे हो जाएगा। मादा भी मैंने कंप्लीट किया क्योंकि जो आपका चैप्टर है ना बहुत ज़्यादा पढ़ने हैं और बहुत ज़्यादा लेंदी भी है, थोड़ा हमको समझाते हुए टाइम लगेगा तो कवर करना ही है कैसे भी। चलो स्टार्ट करते हैं। पराग के कण, हाँ पराग की पराग, परागकण की संरचना। एक बात और है कि जो भी आपके पॉइंट्स यहाँ से क्लियर नहीं होंगे वो ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो अब हम संरचना की बात कर रहे हैं, तो जो आप देखे हो कि जब आपका पराग कोश फटा है उसमें से पराग के कण बाहर निकल कर आए हैं, उस पराग कण के जो एक एक पराग कण का जो स्ट्रक्चर होगा ना, अब हमको वो जानना है। अब यहाँ से इम्पॉर्टेंट नीट के लिए क्वेश्चन बनता है। मैंने अभी जस्ट आपको जब स्टार्ट किया था टॉपिक ना, तभी मैंने बता दिया था। एक आपका क्वेश्चन बना था जो पराग कोश के फटने फटते समय कौन सा एंजाइम निकलता है, किस कौन टेबिटम कौन सा एंजाइम निकालता है और कौन सी लेयर वहाँ से डिस्पेयर होती है या फट जाती है या फिर वहाँ से डिस्ट्रॉय होती है, वो चीज़ें, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन यहाँ से बनने वाला है कि परागकण की संरचना में जो परागकण का स्ट्रक्चर होता है उसको लेके क्वेश्चन बनता है। यहाँ से दो क्वेश्चन बनने वाले हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे भी आप ज़रूर डाल लीजिएगा इम्पॉर्टेंट फॉर नीट, ठीक है, ये आप ज़रूर डालिएगा। ये अक्सर क्वेश्चन पूछा हुआ है, इस वजह से मैं इसको ज़्यादा प्रेशर कर रही हूँ कि इसको ज़्यादा अच्छे से ध्यान से पढ़िएगा। और इसको इजी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे नोट भी इसके साथ कर दिया है कि इसमें क्या इम्पोर्टेंट होने वाला है, तो थोड़ा देखिएगा। देखो जो परागकण होता है ये दो लेयर से बना होता है। पराग का कण जो होता है इसके दो लेयर होते हैं। एक आउटर जो होता है, बाहर वाली जो लेयर होती है वो रफली होती है, बहुत ज़्यादा खुरदुरी होती है, वो पूरी तरह से राउंड शेप में नहीं होती है, ठीक है ना। और उसी पर एक और छिद्र पाया जाता है एक जगह वहाँ पर, जिसे जनन छिद्र कहते हैं। जो बाहर वाली लेयर होती है वो खुरदुरी होती है, उसे बाह्य चोल कहते हैं और उसको इंग्लिश में एक्साइन कहते हैं। इंग्लिश में क्या बोलते हैं? एक्साइन बोलते हैं, समझे ना। और इसकी खासियत क्या है, मैं जिसको बोल रही थी नीट में पूछे जाने वाला क्वेश्चन, वो ये है। ये जो बाह्य चोल होती है ये स्पोरोलीन की बनी होती है, यही इम्पोर्टेंट है इसका स्पोरोलीन। स्पोरोलीन बहुत इम्पोर्टेंट है इसलिए क्योंकि ये जो स्पोरोलीन होता है ना, ये जल में अघुलनशील होता है, यानी ये पराग के कण पानी में भी बहुत दिनों तक पड़े रह जाएं तो भी ये जो इनका स्पोरोलिन की वजह से ये जल्दी सड़ते नहीं हैं। सूखे जगह कहीं ऐसे ऐसे जगह भी या नमी वाले जगह भी पड़े रह जाएं तो जल्दी सड़ते नहीं हैं, समझे ना। इसको सड़ने से बचाने के लिए, और इसका काम क्या होता है कि ये इतना ज़्यादा रफली होता है कि ये अंदर वाले जो मॉइस्ट है, पराग के कण के अंदर जो नमी पड़ी हुई है, जो उसके अंदर उसके खनिज लवण या जो भोज्य पदार्थ है वो एज सच पड़े रह जाते हैं, वो भी नष्ट नहीं होते हैं, समझे ना। तो इस वजह से स्पोरोलिन ये आ, इसका एक आप समझ सकते हो कि सुरक्षात्मक कवच का काम करता है, समझे ना। तो ये स्पोरोलिन आपके नीट में अक्सर पूछा जाता है कि आपका जो ये क्वेश्चन होता है कि आपके पराग जो परागकण जो होते हैं इनका जो बाह्य चोल होता है यानी एक्साइन होता है, उसमें कौन सा केमिकल पाया जाता है, कौन सा रासायनिक पदार्थ पाया जाता है या किस चीज़ का बना होता है। तो बस इसका आंसर होगा स्पोरोलिन। छोटा सा आंसर अगर मैं दिमाग में बिठा लिया तो आपका एक नंबर बन गया, समझे ना। तो स्पोरोलिन, और ये जल में घुलनशील है कि अघुलनशील है? ये जल में अघुलनशील है, ये भी क्लियर हो गया, ठीक है। अब हम बाहर वाली लेयर की बात कर लिए, मैंने वहाँ पे बताया था कि बाहर वाली लेयर में एक जगह थोड़ा सा होल पाया जाता है जिसे कि हम जनन छिद्र कहते हैं, ठीक है। इसी जनन छिद्र की वजह से है इसमें जो आपके नर युग्मक होते हैं ना, वो बाहर निकल कर आते हैं, समझे। अब इसके इन साइड में एक और लेयर, मैंने कहा था कि परागकण दो लेयर से बना होता है, तो जो अंदर वाली लेयर भित्ति होती है वो पूरी तरह से सर्कल होती है, वो खुरदुरी नहीं होती है। उसको इंग्लिश में इंटाइन कहते हैं और हिंदी में अंतःचोल कहते हैं। मैंने आपको इसलिए बार बार मैं इंग्लिश को ज़्यादा बोल रही हूँ ना, वजह ये है कि आप अभी आप ट्वेल्थ में हो, आप नेक्स्ट ईयर ग्रेजुएशन करोगे तो उसमें आपको हिंदी और इंग्लिश में प्रॉब्लम होगी, तो आप क्या करो, थोड़ा थोड़ा इंग्लिश को लेके चला करो, जिससे कि अगर मैं कुछ स्पेशल वर्ड है तो इसकी इंग्लिश जानते रहोगे तो आपको नेक्स्ट ईयर प्रॉब्लम नहीं आने वाली है पढ़ने में, ठीक है। तो इसलिए मैंने इंग्लिश यहाँ पे नोट कर दिया था। और आप देखो जो ये अंतःचोल होता है, इंटाइन होता है, ये किस चीज़ का बना होता है, ये भी इंपॉर्टेंट है नीट के लिए। मैंने कहा यहाँ से दो क्वेश्चन है, तो एक स्पोरोलिन वाला क्वेश्चन है, सेकंड वाला आपका इंटाइन जो है जिस जो कि आपका पेक्टोसेलुलोज का बना होता है। पेक्टोसेलुलोज का बना कौन होता है, अंतःभित्ति, बाहर वा सॉरी अंदर वाली जो लेयर है वो पेक्टोसेलुलोज का बना होगा। अब बाहर वाली जो होगी वो आपकी किसकी बनी होगी, स्पोरोलिन की बनी होगी। समझ में आ गया होगा मेरे ख्याल से। अब इन साइड चलते हैं, दोनों लेयर की बात तो कंप्लीट हो गई। अंदर देखते हैं, इसमें जो परागकण होते हैं इसमें एक बड़ा सा वैक्यूल्स होता है, सेल पढ़ा होगा, कोशिका, उसमें रसधानी आया था, माइटोकॉन्ड्रिया आया था, हरित लवक आया था तो रसधानी बहुत प्लांट सेल आप देखे होंगे, यानी पादप कोशिका, तो उसमें आप देखे होंगे कि जो वैक्यूल्स यानी रसधानी का जो स्ट्रक्चर होता है वो काफ़ी बड़ा होता है, इस तरह का स्ट्रक्चर मिला होगा, वही स्ट्रक्चर है ये। आप देखेंगे तो सिमिलर है एक दूसरे से, वही स्ट्रक्चर है। तो उसी की बात करते हैं। ये रसधानी का काम ही क्या होता है कि भोज्य पदार्थों को स्टोर करना है, एक्स्ट्रा फूड मटेरियल है उसको स्टोर करके रखने का काम होता है। तो पराग के कण जो होते हैं इनमें ये रसधानी बड़ी सी पाई जाती है जो कि इनके फूड मटेरियल को स्टोर करके रखता है, और जब इनको जब तक ये ग्रोथ ना करे, जब तक ये ट्रांसफ़र होके जाके अपनी इनकी डेवलपमेंट नहीं हो रही है, तब तक इनको फूड वहाँ से मिलता रहता है, समझे। उसके अंदर आपको ये वाले जो मिला होगा, ये आपका क्या है, ये ये जो है आपका पराग कण की कोशिका है, सॉरी केंद्रक है, यही आपके डिवाइड होने वाले हैं, ठीक है। यही आके आगे डिवाइड होंगे और ये क्या बनाने वाले हैं आपको आगे दिखाते हैं, देखिएगा, ठीक है, देख लो। ये आपके ये जो इनके केंद्रक होते हैं, ये परागकण के अंदर वाले, ये आपके दो भाग में डिवाइड होते हैं। एक आपका जो बड़ा भाग होता है, ठीक है, वो आपका वर्धी केंद्रक होता है, जो छोटा भाग होता है वो आपका जनन केंद्रक होता है, समझे ना, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ये कब होने वाला, जब ये कब डिवाइड होता है मैं ये आपको बता दूं, ठीक है। परागकण में केंद्रक का विभाजन कब होने वाला है वो मैं आपको बता दूं। वर्तिकाग्र यानी कि जब ये मादा जनन अंग यानी कि वर्तिकाग्र पर जब ये पराग के कण पहुंचते हैं उस टाइम में ये काम होता है, उसके पहले ये काम नहीं होता है, समझे। थोड़ा मैं इसका डायग्राम आपको दिखा देती हूँ, देखना, देखो यही है ये, है ना, ये पराग का कण है, इसका जो ये केंद्रक था यहाँ पे इसके क्या है और रसधानी दो प्रेजेंट है, इसमें भी रसधानी है ही। ये अभी अपरिपक्व में जब था, जब तक उसको टेपिटम पोषण दे रहा था तब तक तो ये नहीं क्लियर था, लेकिन जब परिपक्व में आ जाएगा तो इसमें सारे इसके जो आर्गन है ना वो सारे कोशिका वाले वो सब प्रेजेंट हो जाएंगे। तो ये आपके रसधानी आ गए, जो फूड मटेरियल को स्टोर करने वाला है यही रसधानी है। अब यहाँ पर ये शो किया है, ये जो केंद्रक है इसके यही डिवाइड होने वाले हैं, और जब यही डिवाइड होते हैं तो वर्धी केंद्रक और जनन केंद्रक बनाने वाले हैं, ठीक है। देखो वर्धी केंद्रक, वर्धी को ही कायिक बोलते हैं, ठीक है। अब देखो ये क्या है आपके, जब यहाँ पे डिवाइड हो रहा है, ये जो डिवाइड होता है असिमेट्रिक, एसिमेट्रिक तंतु के द्वारा, यानी कि इसमें जो डिवीजन होता है ये आपके समसूत्री विभाजन होने वाला है। जब ये विभाजन होगा तो इसके हिसाब से दो कोशिकाएं बन जा, दो केंद्रक बन जाती हैं, ठीक है ना। ये केंद्रक, दो केंद्रक बनते हैं और यही दो केंद्रक के दो, एक आपका कुछ ज़्यादा जगह कवर करता है, एक आपका थोड़ा सा करता है। बाद में क्या होता है कि इन केंद्रक के ऊपर ऊपर कोशिका, वो जो इनके कोशिका द्रव्य है ना, वो दो पतली से लेयर बनाने स्टार्ट करती है दोनों के पास, ठीक है। जब वो दोनों के पास लेयर बनाना स्टार्ट करती है तो जब वही लेयर आपके कोशिका, दो कोशिका के बाद के रूप में कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है। तो ऊपर वाली जो केंद्रक थे आपका कायिक केंद्रक, उस पर एक लेयर बनी तो वो कायिक कोशिका हो गया, और जनन वाले पे बनी तो वो आपके जनन कोशिका हो गया। तो इस तरह से इनका डेवलपमेंट हुआ। ये प्रक्रिया कब कंप्लीट होती है, यहाँ तक तो आपका क्लियर रहता है, ये आपका परागकण की संरचना तक ही है यहाँ तक। और ये वाला दोनों पार्ट कहाँ पर आया है, जब पराग के कण वर्तिकाग्र पर पहुंच चुके हैं तब ये सारा प्रोसेस हुआ है। क्लियर हो गया होगा सबको, ठीक है। यहाँ तक की बात कर दिया, मैं यहाँ पे लिखी भी हूँ, आप देख सकते हो। वर्तिकाग्र पर पहुंचने के बाद जनन केंद्रक दो भाग में विभाजित होगा, ठीक है। अब ये आपका कहाँ है, वर्धी जनन हो गया। अब ये वाला पार्ट जो है इसके बारे में मैंने लिखा है, ये वाला इसके लिए है। अब ये जनन केंद्रक दो पार्ट में डिवाइड होने वाला है। ये कब डिवाइड होगा, जब आपका वर्तिकाग्र पर पहुंचेगा। आगे देखिए, परागकोश में होने वाली, अब देखो मैं इस जो आपका अभी तक का नर जनन अंग से लेकर अभी परागकण का बनना, परागकण के बाद दो नर युग्मक का बनना, वो सारी तक की जो शॉर्ट फॉर्म में जो भी चीज़ें आएंगी मैं उसको यहाँ पे लिखी हूँ ताकि आपको पिछला एकदम पकड़े रहो, ऐसा नहीं हो कि आगे का पढ़ते चलो और पीछे का भूलते चलो, ठीक है, ऐसा नहीं करना है। परागकोश में होने वाली घटनाओं का संक्षिप्त विवरण में देखिए, पहले क्या बनेगा, परागकोश ही बनेगा, ठीक है। हर एक चार परागकोश होंगे, चारों परागकोश में क्या बनने वाले, बीजाणुधानी बनने वाला है। चारों बीजाणुधानी में क्या पहले बनेगा, आपका लघु बीजाणु ऊतक बनेगा। ये लघु बीजाणु ऊतक क्या बनाएंगे आगे, उसमें क्या रहेगा, लघु बीजाणु कोशिका रहेगा, ठीक है, लघु बीजाणु कोशिका रहेगा। उस लघु बीजाणु कोशिका जो होगी तो वो क्या होगी, एक कोशिका, जिसको कि हम लघु बीजाणु कोशिका को और क्या कहते हैं, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, लघु बीजा-, लघु बीजाणु कोशिका को लघु बीजाणु मातृ कोशिका भी कहा जाता है, ठीक है। इसे और भी क्या कहा जाता है, लघु बीजाणु मातृ कोशिका, तो मातृ, एक मिनट, मातृकोशिका, ठीक है, मातृकोशिका कहा जाता है। अब इसमें क्या होने वाला है आपका, यहाँ, यहाँ पर होगा अर्धसूत्री विभाजन, ठीक है, अर्धसूत्री विभाजन होगा, समझे। जब अर्धसूत्री विभाजन होगा ना तो इसमें क्या बन जाएंगे, लघु बीजाणु बन जाएंगे, वो भी चार, एक से चार लघु बीजाणु बनेंगे, यानी एक लघु बीजाणु मातृकोशिका से चार लघु बीजाणु तक कोशिकाएं बनेंगी, वो भी अर्धसूत्री विभाजन के बाद, ठीक है। अब ये जो चारों आपके लघु बीजाणु हैं ये क्या बनाएंगे, परिपक्व हो जाएंगे। ये वाली कौन सी अवस्था रहती है, मैंने बताया था आपको, अपरिपक्व अवस्था है। और जब परागकण बन जाएंगे तो ये क्या हो जाएगी, परिपक्व अवस्था हो जाएगी, समझे, ये परिपक्व अवस्था हो जाएगी। अब फिर आगे चल के ये दो भाग में बटेगा आपका, जो अभी जस्ट एग्जाम जो हमने यहाँ पे डायग्राम इस तरह बनाया था, जो कि आपका ये था, ये डिवाइड होगा तो ये छोटा वाला पार्ट होगा, ये बड़ा वाला, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये, ये पार्ट है और ये छोटा वाला आपके जनन कोशिका है, ठीक है ना। मैं यही बताई हूँ अभी आपको, समझे। तो परागकण दो भागों में बटा, बड़ा वाला भाग वर्धी या कायिक कोशिका होगा और दूसरा छोटा वाला भाग आपका जनन कोशिका हो जाएगा। ये जनन कोशिका आगे जब ये, ये कहाँ पर होने वाला है, यहाँ पे आप लिख सकते हो वर्तिकाग्र, वर्तिकाग्र पर पहुंचने के बाद, पहुंचने के बाद, ठीक है, वर्तिकाग्र पर पहुंचने के बाद दो नर युग्मक बनेंगे। एक आपका वो मैंने चैप्टर के स्टार्टिंग में एक्सप्लेन किया था कि मा, मादा जनन अंग में क्या क्या आने वाला है, तो वहाँ पे अंडाणु आया था, तो एक अंडाणु के साथ हो गया, एक आपका द्विध्रुवी केंद्रक के साथ हो गया। यहाँ तक का टॉपिक आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब हम बात करने वाले हैं पराग कणों का भंडारण। देखो, पराग के कणों का भंडारण किया जाता है, जैसे बीजों का किया जाता है वैसे पराग के कणों का भंडारण भी किया जाता है। और आपको बता दें कि ये पराग कणों का जो भंडारण है ना, लाखों वर्षों तक भी किया जाता है। और आपको ये जानकर हैरानी होगी कि इसके जीवाश्म भी मिलते हैं, ठीक है ना। पराग कण के जो पराग कण कुछ ऐसे पहले के, बहुत पहले जब हमारे अर्थ की स्टार्टिंग रही होगी, या जो या तो फिर बीज वाले पौधे बन गए होंगे, तो उस समय भी सुनामी आ सकती है। ये जो हमारे नेचुरल हजार्ड्स होते हैं ये तो हमेशा आते रहते हैं, तो इसे तो आ, कोई रोक नहीं सकता है। तो इसमें जो भी नुकसान होता है, पेड़ पौधों की जो बीज गिरे होंगे या पराग के गढ़ गिरे होंगे, तो वो उस समय भी फॉसिल के फॉर्म में होंगे और कभी-कभी खोज में उनके पराग के कण के फॉसिल भी मिल जाते हैं, यानी जीवाश्म भी मिल जाते हैं, ठीक है ना। तो ये आपको बता दें कि पराग कणों का भंडारण कैसे किया, ये भंडारण का मतलब है कि हम लोग कर रहे हैं, ठीक है, या फिर जो फॉसिल्स मिलता है वो तो नेचुरल स्टोरेज हो जाएगा, ठीक है। वो तो देखो भंडारण करते हैं, इसका भंडारण जो होता है ये भी आपका नीट के लिए है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मैंने नहीं बताया था वहाँ पे ना, लेकिन ये भी आपके इम्पॉर्टेंट फॉर नीट, ये आप जरूर डालिएगा, इम्पॉर्टेंट फॉर नीट, ठीक है, इसको डाल लीजिएगा। क्यों इम्पॉर्टेंट है कि पूछा जाता है कि आपके परागकण का स्टोर कौन से केमिकल में किया जाता है, लिक्विड नाइट्रोजन में किया जाता है, ठीक है। लिक्विड नाइट्रोजन में इनको स्टोर किया जाता है, वो भी minus one hundred ninety six degree temperature पे, ठीक है, minus one ninety six degree Celsius temperature पर इसको स्टोर करते हैं और इसको हम कई वर्षों तक इस तरह से स्टोर करके रख सकते हैं, समझे, ठीक है। इसका ये फ़ायदा है ना कि हमको ये पता चलेगा कि हम इसको स्टोर करके रख, रख लिए तो किसी भी प्लांट का जो अस्तित्व है वो नहीं ख़त्म होने वाला है, समझे। तो इसलिए हम इसको बचाने के लिए, अस्तित्व बचाने के लिए, नए रिसर्च करने के लिए इस तरह के वर्क किए जाते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं परागकणों का उपयोग। परागकणों का उपयोग कहाँ कहाँ किया जाता है? पश्चिमी देश जो है, ये आपका इस सारे पॉइंट जो भी लिए हैं मैंने ना एनसीईआरटी से निकाले हैं, ठीक है। आप एनसीईआरटी से में सब ध्यान से पढ़ोगे ना, आप लोग को क्या होता है कि बड़ी बड़ी हेडिंग रहे उसको हम पढ़ लें, उसके अंदर देख लें, लेकिन एनसीईआरटी में इस तरह से दिया नहीं है, थोड़ा सा डार्क ब्लैक किया है, लेकिन इस तरह के लेटर में सारा एक ही थियरी फॉर्म में दे दिया, आपको खोजना है उसमें, तो खोजोगे तो मिल जाने वाला है, ठीक है। परागकणों का उपयोग में ये पश्चिमी देश के लोग पराग के कणों को खाने में यूज करते हैं। इसमें बहुत अच्छा सोर्स होता है कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन का, इसलिए इसको यूज किया जाता है। और आपको ये बता दें कि इसका टैबलेट फॉर्म भी आता है और इसका सिरप भी आता है, ठीक है ना। इसका कैसा फॉर्म में आता है, टैबलेट मैंने लिखा है एंड यहाँ पे सिरप भी होता है, सिरप फॉर्म भी होता है परागकण का, ठीक है ना। इसको इंग्लिश में जब इसका जो सिरप, पॉलन सिरप आता है या पॉलन टैबलेट आता है, मैंने यहाँ पे नोट भी किया है पॉलन टैबलेट, ठीक है। तो इसको पश्चिमी देश के लोग खाते हैं, लेते हैं खाने में, ठीक है। अब यहाँ बात कर रहे हैं परागकणों से बीमारी। देखो पराग के कण बहुत ज़्यादा हानिकारक होते हैं, जैसे कि आपको बता दें ये है आ, पाइनस है ना, पाइनस के जो परागकण होते हैं, ये पाइनस में परागकण इतने ज़्यादा अमाउंट में निकलते हैं कि सूर्य की धूप बहुत अच्छी खासी हो ना, तो जब इनके परागकोश फटते हैं, पाइनस के प्लांट का परागकोश जब फटता है ना, तो सूर्य की धूप होना तो आप दूर से देखोगे तो लगेगा कि सोना जो होता है गोल्ड, ठीक है ना, गोल्ड की तरह कुछ गिर रहा है, इतना सुंदर दिखता है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखता है। और वो पूरा उसके प्लांट से झड़ता हुआ गोल्ड की तरह पूरा नीचे गिरता हुआ दिखेगा, क्योंकि जितने पराग के कण होते हैं उनका कलर होता है गोल्ड कलर का, बहुत ही प्यारा दिखता है। तो समझे। और लेकिन और कुछ ऐसे प्लांट हैं कि उनके जो पराग के कण होते हैं वो आपकी आँखों में चले जाएं, आपके गले में सांस ले रहे हो उसमें चले जाएं, या आपकी बॉडी से टच हो जाएं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल हो जाता है। जैसे एग्जांपल मैंने लिखा है कि ये गाजर घास, जिसको इसका बॉटनिकल नेम होता है पार्थेनियम, एक प्लांट होता है, जंगली पौधा है, जंगली घास है ये, जिसको गाजर घास कहते हैं। इसका जो परागकण है आपके शरीर पे लग गया ना तो आपको एलर्जी होगी, आपको बहुत खुजली होने वाली है, ठीक है ना। तो कई मूवी में इस तरह के प्लांट को यूज करते हैं, उनके पानी में, उनके बिस्तर में कहाँ कहाँ डाल देते हैं ताकि वो किसी को परेशान करना हो तो उसमें यूज किया जाता है, समझे ना। एक बहुत पुरानी मूवी आई थी, मैंने उसमें देखा था, तो वो आप आ, कौन सा मीरा राधा करके दो दो एक्ट्रेस रहती हैं और एक एक्टर रहता है। एक्टर का नाम सचिन है, मुझे इतना पता है, ठीक है ना। तो आपको याद होगा तो याद होगा, वैसे आप लोग नए ज़माने को तो पुरानी मूवी तो उतना देखते ही होगे, लेकिन जो आता ना पहले आता था नेशनल पे वो संडे टू संडे मूवी आती थी, तो मैंने उसमें देखा था, ठीक। तो बात कर रहे हैं तो बस देखो ये सारी पॉइंट जो होता है ना, कहोगे कि साइड में क्या बातें करिए, मैं आप लोग को थोड़ा सा दिमाग हटाने के लिए कि कंटिन्यूटी यहाँ से बनाए रखे हो, इतना ना भर लो दिमाग में कि जो है, आ, पहले का था वो भी भूल जाए, इसमें तो कंफ्यूज रहो ही, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं करना है मुझे, मुझे सारी चीज़ों को आपके माइंड में अच्छे से सेट करना है, तो थोड़ा थोड़ा तो बीच में हम ब्रेक लेना ही पड़ेगा, ठीक है। तो देखो अब पराग कणों से बीमारी की बात कर लिया तो मैंने गाजर बताया, गाजर घास से इसका नाम होता है, जंगली ये होता है पौधा, इससे एलर्जी होती है, त्वचा की एलर्जी होती है, स्किन प्रॉब्लम आती है। और पराग के कणों से अगर मैं आप सांस ले रहे हो तो दमा जैसी बीमारी आपको उभर सकती है, ठीक है ना। और उसके बाद एक और है आपका श्वसन से संबंधित और सारी बीमारियां, खांसी आना और आपके ये गला दर्द होना, ये सारी प्रॉब्लम आ सकती है। सांस नहीं ले पाओगे, सांस आपकी बहुत ज़्यादा फूलने लगेगी, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद आपका नेक्स्ट टॉपिक है परागकणों का जीवन क्षमता। परागकणों का जीवन क्षमता में आपको बता दें, कुछ ऐसे पौधे हैं जिनके परागकण सिर्फ आधे घंटे का उनके लाइफ टाइम होता है, उसके बाद वो ख़राब हो जाएंगे, कोई काम के नहीं बचेंगे, ठीक है। और वहीं पे कुछ ऐसे पौधे होते हैं जिनका कि जो लाइफ क्षमता होता है एक मंथ होता है, और वहीं पे कुछ और पौधे होते हैं जिनका कि एक साल भी होता है। तो दो चीज़ों को मैंने यहाँ पे बताया है 30 मिनट यानी आधे घंटे के लिए गेहूं का परागकण का होता है, ठीक है, यहाँ पे लिखा है मैंने। और आपका एक मंथ के लिए गुलाब के पौधे का होता है। रोजिएसी फैमिली के जितने आते हैं उनका लगभग में एक मंथ होता है पराग के कणों का जीवन क्षमता, समझे। तो आज के लिए इतना ही आपका देखा, ठीक है, इससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं जानना है, आप देख लिए है ना, आप फिर से एक बार देख लेते हैं। चलो मैंने वो स्टार्ट नहीं किया तो फिर आपका नेक्स्ट क्लास में आपका मादा जनन अंग के बारे में बताया जाएगा। यहाँ पर है पराग कणों का, परागकोश का स्फुटन, ये आपको बता दिया गया, परागकण की संरचना बता दी गई, इस ये क्या क्या हो रहा है ये तो सारा मैंने टॉपिक लिखा है ना, ठीक है। यहाँ से देखो एक क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हुआ है, एक क्वेश्चन नीट के लिए यहाँ से इम्पॉर्टेंट है, मैंने कहा था कौन सा, ये एंजाइम इम्पॉर्टेंट है, कैलो कैलेज एंजाइम इम्पॉर्टेंट है। फिर बात किए थे यहाँ पे परागकण, ये कौन सी लेयर होती है, कैलोज लेयर होती है, कैलोज भित्ति इसको बोल देना, ठीक है, कैलोज भित्ति है आपका, ठीक है, ये भी आपके लिए इम्पॉर्टेंट है, किसके लिए, नीट के लिए, नीट के लिए इम्पॉर्टेंट है। फिर आपकी बात आगे करते हैं, यहाँ पे भी मैंने कुछ बताया है, ये दोनों पॉइंट्स भी इम्पॉर्टेंट है। क्यों इम्पॉर्टेंट है इन दोनों, यहाँ पे देखो ये दोनों भी किसके लिए हैं, नीट के लिए हैं, ये दोनों भी आपके नीट के लिए हैं, ठीक है। फिर परागकण का केंद्रक विभाजन मैंने बताया था, ये तो आपको समझ में आ गया होगा, दो ही लेयर है, ठीक है। यहाँ पे कब ऐसा होने वाला है ये भी बता दिया गया। फिर विवरण मैंने बता दिया, यहाँ पे ज़रूर याद रखिएगा, लघु बीजाणु कोशिका में अर्धसूत्री विभाजन होता है, ये भी आप समझ लीजिएगा नीट के लिए कौन सा विभाजन होगा, अर्धसूत्री विभाजन होगा। फिर बात करते हैं आगे देखते हैं, ये चतुष्क जो कोशिकाएं होती हैं अपरिपक्व अवस्था है, ये परिपक्व अवस्था है, और उसके बाद ये परिपक्व अवस्था में दो पार्ट में आएगा, ये वाला पॉइंट आपको भी क्लियर होगा, ये पहले पहले ही दिन बता दिया गया था। और नीट के लिए ये इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं, इसको ज़रूर ध्यान दीजिएगा, ये नीट के लिए इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद है आपका क्या बताया गया है, हाँ जीवन क्षमता बताया गया है, ये भी ध्यान दीजिएगा, समझे। और इससे गाजर घास से एलर्जी होती है, ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है। परागकणों का उपयोग टैबलेट के फॉर्म में होता है, ये भी ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो आज का जो टॉपिक था मैंने बहुत अच्छे से कवर किया है। आपका जो नर जनन अंग है पुष्पीय पौधों का, ये पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है, ठीक है। तो आप इसका जो पीडीएफ का लिंक होगा वो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाने वाला है। तो आज का जो वीडियो है आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, तो प्लीज़ इसको लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों में, ठीक है। कोई भी डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में शेयर करिए, उसको हम यहाँ से सोल्यूशन देंगे, ठीक है। तो have a nice day everyone, ठीक है।